दोस्तों मैं रितो सुकला आपको अपनीरा सोई में स्वागत करती हूं आज मैं आपके लिए सोया चंक्स सोया बड़ी की बहुत ही अच्छी पिरियानी लेकर आई हूं यह दोस्तों यह टमाटर लैसन और अद्रक का पेस्ट है यह आलू और सोया चंक्स है यह चावल है दो दो तेज पत्ते जीरा हरी मिर्च इन सब चीजों का मैंने इस्तमाल किया है चावल को मैंने 20 मिनट पहले पानी में भिगो दिया था यह मैंने दही लिए दोस्तों आदी कटोरी यह हम अब इसमें धनिया पॉडर डाल रहे हैं वाले दो चम्मच धनिया पॉडर डाली है दो दोस्तों यह गरम मसाला डाल रहे हूं मैं आदे चम्मच यह कासूरी में थी है दोस्तों इसे जरूर से डालेगा अगर होगा तो बहुत ही टेस्टी लगती है और अगर ना हो तो इसकिप भी कर सकते हैं यह देखिए दोस्तों यह बिर्यानी मसाला है यह मैंने एक चमच भरके डाला है अब हम इसे अच्छी तरीके से मिला लेंगे दोस्तों यह बहुत ही टेस्टी बनी थी हमारे घर में तो सबको बहुत पसंद आई आप भी कमेंट करके बताना आपकी घर में सबको कैसी लगी और एक बड़ ट्राइजरूर से करना आई पर रख दिये अब हम इसमें घी डाल रहा है कि दोस्तों मैंने इसमें चार चमच घी डाली है अभी अभी मैं बाद मौट डालूंगी पर ऐसा जरूरी नहीं कि आप घी में ही बनाए आपके पास जो भी तेल हो आप अराम से बना सकते हैं यह मैंने तेज पत्ता जीरा जो से डाल रहे हूं दोस्तों इसमें यह मैंने प्याज डाल दी मैंने दो प्याज ली थी इसमें दोस्तों लाइन कट गई थी इसलिए थोड़ा सा अंधेरा दीख रहा है वीडियो में इसके लिए माफी चाहती हूं मैं अब हम इसमें सोया चंक्स डालेंगे इसमें आलो और सोया चंक्स को डाल दी है अब हम अच्छी तरीके से इसे मिलाएंगे बहुत ही टेस्टी रह से प्ये दोस्तों एक बार ट्राइज जरूर कीजेगों और बहुत ही जल्दी बन जाती है यह दिखी दोस्तों यह जो मैंने लेसन टमाटर और अद्रक का पेस्ट बनाया था वह मैं डाली हूं इसमें मैंने इसमें 8-10 लेसन लीती एक इंच अद्रक का टुकड़ा और एक टमाटर लिया था टमाटर बड़े साइच का था इन सबको आपस में बहुत अच्छी तरीक कुकर पिर्यानी स्वया चंक्स की वैसे जरूर बना के ट्राइ कीजिएगा बहुत ही मज़ा आने वाला आपको और एक बर कमेंट करके जरूर बताएगा कि कैसी लगी थी आपके फैमली में सभी को कि दोस्तों का टोई में थोगा सा पाहिं डाल के हमने में साफ करके डाल लिया है दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए आए तो प्लीज सस्क्राइब कर देजिएगा लाइक करिएगा कॉमेंट करके विताएगा हमारी रैसीपी कैसी लगती है और सेयर करना मत और भीना लाइक की मच जाईएगा दोस्तों इतरीये के दोस्तों मैं फिर वापस से घी दाल रहे हूँ इसमें मैंने दो चमच घी डालिए यह देखें दोस्तों यह मैं नमक डाल रही हूं आप अपने स्वाथ का अनुसाथ डालिएगा इसमें नमक जाने के बादे इस चावल का टेस्ट आता है तो आप प्लीज नमक डालना मत बूलिएगा देखें दोस्तों अब हम इसमें चावल डाल देंगे और चावल को डालने के बाद दोस्तों इसे बिल्कुल भी चलाना नहीं है बस चावल को डालके ऐसे उपर ही रहने देना बिल्कुल भी आप मत चलाईएगा इसे सबजियों के साथ में आप हम इसमें पानी डालेंगे दोस्तों पानी हमें बस ऐसे उपर से डाल देना बिल्गुल भी नहीं मिलाना है इसे देखें दोस्तों मैं पानी दिखा रही हूं आपको यह मैंने एक कटोरी पानी डाली है यह दो कटोरी दोस्तों मैंने तीन कटोरी चावल ली थी जिसमें मैंने दो कटोरी पानी डाली है जबकि हमें इसमें तीन कटोरी पानी डाली थी देड़ कटोरी चावल के लिए पर हमने दही डाला है और सब्जियां है जो अपना पानी छोड़ती है तो हमने इसमें एक कटोरी कम डाली है तो आप भी ऐसा ही कीजिएगा वरना फिर गिले चावल हो जाएंगे आपके मैं फिर से बता दे रही हूं दोस्तों मैंने देड कटोरी चावल जिसका टोरी से नापी थी उससे मैंने दो कटोरी पानी डाला है क्योंकि मैंने दही डाली है इसमें यह दिकी दोस्तों यह केसर वाला दूद है मैंने केसर डाला यह एक चमज और दोस्तों बस हमें एक सीटी जैसे है वैसी कुकर बंद कर देना उसका प्रेशर तुरंथी निकाल देना है वनाई चावल गिले हो जाएंगे प्रेशर निकल जाने के बाद में चावल फिर पकना बंद हो जाएंगे और चावल बहुत खिले-खिले बनेंगे देखिए मैं आपको दिखा रही हूं बहुत ही परफेक्ट कुक हुए थे बहुत ही खिले-खिले बहुत ही टेस्टी चावल बने थे और आप जब कुकर का प्रेशर निकाले तो चावलों को थोड़ा से चला के उपर नीचे कर दीजेगा ताकि जो उपर के चावल थोड़ लाइक जरूर कीजेगा हमारे चैनल पर बहुत बहुत सारे बीडियों जाकर जरूर देखिएगा इस बीडियो को भी पूरा देखने के लिए बहुत धन्यबाद यूँ ही हमें प्यार देते रहिएगा और अपना ख्याल रखिएगा आगे किसी और वीडियो के साथ आप से मिलते हैं तब तक के लिए जैम आता दी